स्वागत है आपका मेरे चैनल में। मेरा नाम है पूनम। कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज का जो वीडियो है बहुत ही यूज़फुल होने वाला है हम सभी के लिए। अ, ऐसा ऑर्गेनाइज़र बनाएंगे कि अगर आपके पास अलमीरा नहीं है, बिना अलमीरा के भी आप इसमें बहुत सारे कपड़े अरेंज कर सकते हैं, और अगर अलमीरा है तो उससे भी आपको एक्स्ट्रा यहाँ पर स्टोरेज का एरिया इससे मिल जाएगा। तो चलिए फिर देखते हैं क्या है वो आइडिया। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से आपके पास कोई भी कपड़ा हो आप वो ले सकते हैं। ये मैंने डबल लिया है कपड़ा, 15 इंच है और यहाँ से 23 इंच है, ठीक है। इस तरीके से ये मैंने कपड़ा लिया हुआ है। इस तरीके से कोई भी आपका सूट का कपड़ा हो, चादर का कपड़ा हो, पर्दे का कपड़ा हो, कोई भी कपड़ा <laughs> आपके पास हो ना, आप वो ले सकते हैं। और साथ में देखिए aata bag, राइस बैग हमारे घर में आता है। तो यहाँ पर इस तरीके से ना थोड़ा छोटा मेरे पास aata bag था, तो यहाँ पर इसमें मैं टुकड़ा लगा दूंगी राइस बैग का। तो आप चाहें तो पूरा कपड़ा, जो पूरा बैग है वो भी अटैच कर सकते हैं, और अगर टुकड़े भी मिल जाते हैं ना तो भी कोई टेंशन वाली बात नहीं है। तो यहाँ पर देखिए मैंने कपड़ा रखा है उल्टा, और इस तरीके से यहाँ पर मैं जो प्लेन वाला साइड है वो ऊपर की साइड रखूँगी और यहाँ पर इसको अच्छे से पिन से अटैच कर दूँगी। जो पीस टुकड़े मैंने अलग से किए हैं ना वो भी इस तरीके से अटैच कर दूँगी और चारों ही तरफ पिन लगा दूँगी। तो क्या करना है हमें, साइडों में देखिए सिलाई भी लगा सकते हैं और साथ के साथ ना इसे मोड़ते हुए भी जाएंगे। और ये जो हमने जॉइंट लगाए हैं यहाँ पर भी हम सिलाई कर देंगे। तो ये देखिए जॉइंट मैं सिलाई कर चुकी हूँ और इस तरीके से एक अलग स-, अ, पूरी ना सिलाई नहीं कर रही हूँ मैं, साइड से इस तरीके से मोड़ते हुए भी जा रही हूँ, जिससे कि हमें दो सिलाई ना करनी पड़े, एक ही सिलाई से हमारा काम चल जाए। तो इस तरीके से देखिए अब ये मैंने पूरी किनारी कर ली है। अब मैंने इसको कर लिया है फोल्ड। तो देखिए यहाँ नीचे की साइड से तो ऑलरेडी फोल्ड है, अब जो साइड्स है ना वहाँ पर सीधी सीधी सिलाई लगा दूंगी। अभी देखिए तीन साइड से बंद हो गया, ऊपर की साइड से ये ओपन है। अब जो बेस है यहाँ पर मैं साढ़े चार इंच का निशान लगा लूँगी, साढ़े चार इंच सीधा और साढ़े चार इंच इस तरीके से टेढ़ा। तो इस तरीके से बॉक्स बन जाएगा और इसको अब मैं कर दूंगी कट। तो जो चौक से मैंने निशान लगाया है ना इसको दोनों तरफ से कट कर दूंगी। अब जो ये हमने कट कर लिया है एरिया, इसको हमें पकड़ना है, अ, जो कॉर्नर है ना दोनों के इस तरीके से खोल के ऐसे हमें यहाँ पर सीधी सिलाई लगा देनी है। तो यहाँ पे ना डबल सिलाई लगाइएगा जिससे कि अच्छे से मजबूत हो जाए। अब देखिए यहाँ पर मैंने पट्टी ले ली है, 3 इंच चौड़ी है और 21 या 22 इंच ये लंबी है। इसको मैंने फोल्ड कर लिया है और इसको चौड़ाई में भी कट कर दूंगी और लंबाई में भी कट कर दूंगी। तो वो चीज़ जो अभी बेस बताया था ना वो मैंने डबल करके सिल लिया है। अब यहाँ पर देखिए 4 स्ट्रिप बन के तैयार हो गई है। सिंपली हमें ऐसे दोनों साइड से फोल्ड करके एक फाइनल इस तरीके से मोड़ना है और इसमें सीधी सिलाई लगा देनी है। और देखिए जो ऑर्गेनाइज़र बनने वाला है ना बहुत ही यूज़फुल है और बहुत आसानी से बनने वाला है। कोई ज़्यादा इसमें स्पेशल जो है ना एफर्ट लगाने की ज़रूरत नहीं है, बस सीधी सिलाइयाँ लगानी है।
अब यहाँ पर मैंने एक और पट्टी ले ली है, देखिए तीन इंच चौड़ी है ये, तो इस तरीके से काफ़ी चौड़ी यहाँ पर इस तरीके से पट्टी बनेगी। तो ये हमारी स्ट्रिप है। अब इसकी लेंथ कितनी है ये देख लीजिए, तो यहाँ पर जो लेंथ आई है बारह इंच है, ठीक है, बारह इंच लेंथ की यहाँ पर मैंने दो स्ट्रिप ले ली है। तो देखिए इस तरीके से ये हमारा ऑर्गेनाइज़र है। अब हम इसे सीधा कर लेंगे क्योंकि यहाँ पर जो काम था वो पूरा हो चुका है। अभी देखिए इस तरीके से ये ऑर्गेनाइज़र बना है और ये जो साइड लॉन्ग वाला साइड है ना, ये इसका मैं ले लूँगी मिड पॉइंट, इस तरीके से यहाँ निशान लगा लूँगी और इसके राइट साइड डेढ़ इंच और लेफ़्ट साइड डेढ़ इंच दोनों तरफ निशान लगा लूँगी, ठीक है। यहाँ पर जो हमने अभी स्ट्रिप बनाई है ना वो अटैच करेंगे, तो ये मैं दोनों साइडों में निशान लगा लूँगी। तो आप चाहे तो जैसे अभी इस तरीके का है ना ये ऑर्गेनाइज़र, आप इसको ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं। बहुत सारे कपड़े आप इसमें अलमीरा में रख सकते हैं। लेकिन अब जो मैं चीज़ इसमें करने वाली हूँ ना, तो ये बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल हो जाएगा। अगर देखिए जो पहले वाला कंडीशन है इसमें तो आप इसे अलमीरा में आराम से रख के कर सकते हैं, लेकिन अब जो इसका बनने वाला है इसमें आपको एक्स्ट्रा जो है ना स्टोरेज का एरिया मिल जाएगा। अब देखिए यहाँ पे मैंने हैंडल लगा दिए हैं, ठीक है। अब जो ये आगे जो कम चौड़ा वाला पार्ट है ना, साइड वाला पार्ट है, ये बिल्कुल अच्छे से मैं स्ट्रेट ले लूँगी। ये देखिए कॉर्नर निकाल लेने हैं अच्छे से, और अब इन कॉर्नर्स को मैं कट करके इस तरीके से नीचे से ना सिर्फ दो इंच छोड़ूँगी बस। ये देखिए ढाई इंच, सॉरी नहीं नहीं दो इंच <laughs> दो इंच मैंने छोड़ा इस तरीके से। ये देखिए दोनों साइड में मैंने दो दो इंच छोड़ दिया है और ऊपर से इस तरीके से मैं कट कर दूंगी। तो ये वाला सीज़र ना सही से चल रहा नहीं था, तो ऐसा होता है ना जब भी हम aata bag, राइस बैग वगैरह काटते हैं ना, एक वो सीज़र अलग ही होना चाहिए उन चीज़ों के लिए, क्योंकि फिर जो नॉर्मल सीज़र होता है ना वो ख़राब हो जाता है कपड़े काटने वाला, ठीक है। अब देखिए जब हमने कट किया है ना तो ये साइड से हमें इस तरीके से मोड़ते हुए जाना है। जो नीचे वाला पार्ट अब कट गया ना उसको भी मोड़ना है और जो ऊपर वाला पार्ट है उसको भी मोड़ना है। बस सीधे इस तरीके से देखिए एक तरफ से स्टार्ट करेंगे, इस तरीके से मोड़ते हुए जाएंगे और दूसरा वाला जो पार्ट है वहाँ पे भी सिलाई हो जाएगी। तो इस वाले ऑर्गेनाइज़र से ना हमारी अलमीरा में ना एक्स्ट्रा स्पेस बनेगा और एक्स्ट्रा हम इसमें कपड़े रख सकते हैं। काफ़ी अच्छा आइडिया है ये। तो ये देखिए इस तरीके से हो गया, ठीक है। अब देखिए हमने जो चार स्ट्रिप बनाई थी ना वो यहाँ पर काम आएंगी। एक ऊपर लगानी है इस तरीके से, ऐसे दूसरी साइड में, और जो दो हैं बाकी वाली जो नीचे वाला पार्ट है ये देखिए इस तरीके से यहाँ पे। बस जब हम इसको अटैच करेंगे ना अच्छे से तीन चार सिलाइयाँ लगाइएगा और जो कि अच्छे से मजबूत हो जाए। तो देखिए स्ट्रिप मैंने लगा दी है। अब देख सकते हैं कितने सारे कपड़े हैं, ये देखिए।
एक तरफ मैंने टी शर्ट्स रखी हैं, एक तरफ मैंने लोअर भी रखे हुए हैं। तो यहाँ पर देखिए कितने सारे कपड़े हैं और ये सारे कपड़े इसमें अच्छे से ऑर्गेनाइज हो जाएंगे क्योंकि यहाँ पर ना दो लेयर बनने वाली हैं। तो एक लेयर बनाऊंगी पीछे की साइड में और एक लेयर बनाऊंगी इस तरीके से आगे की साइड में। और देखिए ये कपड़े ना गिरेंगे भी नहीं क्योंकि जो नीचे का हमने देखा है, जो दो इंच छोड़ा है ना, इस वजह से इसमें कपड़े अच्छे से अटके रहेंगे, वो बाहर को नहीं गिरेंगे। अब देखिए जैसे पहले था जो हाल था इसका, मतलब जब हमने काटा नहीं था तो हम इसको अलमीरा में वैसे ही अरेंज कर सकते थे, ठीक है। अब इस तरीके से भी हम अलमीरा में नॉर्मली रख सकते हैं। ये है कि जब हमें कपड़े निकालने हो तो इस आगे वाले पार्ट को हम खोल के कपड़े निकाल सकते हैं। अब देखिए एक्स्ट्रा स्पेस कैसे बनेगा। जो हैंडल है ना, इसको आप अलमीरा में जो रॉड होती है उसमें हैंग कर दीजिए और इस तरीके से हैंग करने के बाद नीचे का स्पेस आपका बच जाएगा क्योंकि ये ऊपर हैंग हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से जो आगे वाला पार्ट है इसकी डोरियाँ खोल के आप इस तरीके से कपड़े जितने भी हैं इजीली ऐसे निकाल सकते हैं और सारे कपड़े ना आपको विजिबल होंगे, दिखेंगे जब आप इसे खोलेंगे। पीछे के भी दिख जाएंगे और सामने वाले तो दिखेंगे ही। तो बस इस तरीके से ये हैंग हो जाएगा और इजीली आप कपड़े निकाल और रख सकते हैं। तो है ना बहुत ही कमाल का। तो देखिए इसकी जो लेंथ और चौड़ाई है ये मैं आपको दिखाई रही हूँ और जितनी भी चौड़ाई है देख सकते हैं आप। काफ़ी अच्छा ऑर्गेनाइज़र बना है छोटे से कपड़े के पीस में। आप देखा था आपने कि एक कपड़े का पीस था और बेस भी यहाँ पर काफ़ी अच्छा है। देखिए नौ इंच है और यहाँ पर फिर बारह इंच है। तो दो लेयर कपड़ों की बनी हुई है, आपने देखा ही है। आप चाहे तो इसको ऐसे ही अलमीरा में रख सकते हैं। आगे वाला पार्ट ओपन होने वाला है जिससे कि आपको सारे कपड़े विजिबल होंगे और आप चाहे तो इसे हैंग कर सकते हैं, एक्स्ट्रा स्पेस बन जाएगा अलमीरा में। तो मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये ऑर्गेनाइज़र कैसा लगा। अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए फिर मिलती हूँ ऐसी ही अच्छी सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।